नमस्कार, एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। आज हम लोग बॉलीवुड के एक ऐसे हास्य कलाकार के बारे में बात करने वाले हैं जिन्होंने कई दशक तक फिल्मों में राज किए हैं और दोस्तों उस अभिनेता को आप लोग चाह कर भी नहीं भूल पाएंगे। जी हाँ दोस्तों, हम लोग बात कर रहे हैं देवेन वर्मा साहब का और आज है देवेन वर्मा साहब का जन्मदिन। तो आज हम लोग देवेन वर्मा साहब के जन्मदिन स्पेशल में देवेन वर्मा साहब के बायोग्राफी के बारे में बात करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। देवेन वर्मा साहब भारतीय सिनेमा के एक प्रसिद्ध हास्य अभिनेता थे और उन्होंने हिंदी फिल्मों में अपने शानदार हास्य अभिनय से सभी का दिल जीत लिया था। और दोस्तों देवेन वर्मा साहब ने लगभग एक सौ उनचास फिल्मों में काम किया और देवेन वर्मा साहब का जन्म 23 अक्टूबर 1937 को हुआ था और उनका पालन पोषण Pune में हुआ था। उन्होंने यहीं से राजनीति विज्ञान तथा समाजशास्त्र में स्नातक की डिग्री प्राप्त की और देवेन वर्मा साहब ने अपने समय के प्रसिद्ध अभिनेता और दादा मुनि के नाम से मशहूर अशोक कुमार के दामाद थे। अशोक कुमार साहब की सबसे छोटी पुत्री रूपा गांगुली से उनका विवाह हुआ था। और दोस्तों देवेन वर्मा साहब ने गोलमाल, अंगूर, खट्टा मीठा, नास्तिक, रंग बिरंगी आदि उनके करियर की बड़ी फिल्मों में से एक रही थी और Besharam सहित कुछ फिल्मों का निर्माण और निर्देशन भी उन्होंने किया था। और Chori Mera Kaam, Chor Ke Ghar Chor तथा Angoor फिल्मों के लिए उन्हें बेस्ट कॉमेडियन के लिए Filmfare अवार्ड से नवाजा गया था। और दोस्तों बात करें देवेन वर्मा साहब के शुरुआती दौर की तो वर्ष उन्नीस सौ उनसठ में पढ़ाई समाप्त कर देवेन वर्मा साहब मुंबई आ गए और फिल्मी करियर के प्रारंभिक में उन्होंने ज़्यादा परेशानी जी हाँ नहीं हुई क्योंकि दादा मुनि यानी अशोक कुमार के वे दामाद थे। और बी आर फिल्म्स और यश राज फिल्म्स में लगातार उन्होंने काम किया क्योंकि इस बैनर से दादा मुनि के अंतरंग संबंध थे। देवेन वर्मा साहब का फिल्मों में प्रवेश उन्नीस सौ इकसठ में बी आर चोपड़ा के बैनर तले फिल्म धर्मपुत्र से हुआ। इसका निर्देशन यश चोपड़ा ने किया था और इस फिल्म में उनका छोटा सा रोल था जिस पर किसी ने अधिक ध्यान नहीं दिया। और उन्नीस सौ चौंसठ में आई फिल्म सुहागन में उनके अभिनय पर निर्माताओं की नज़रें इनायत हुई और दीवार फिल्म में उनका नेगेटिव रोल था तो दूसरी फिल्म मोहब्बत ज़िंदगी है में उन्होंने हास्य भूमिका निभाई और दोनों फिल्मों ने बॉक्स ऑफिस पर सफलता पाई और यह समय देवेन वर्मा साहब के लिए निर्णायक था। उन्हें कॉमेडी या खलनायकी में से किसी एक को चुनना था और उन्होंने कॉमेडी की ओर अपनी दिलचस्पी दिखाई। और देवेन वर्मा साहब के अभिनय की सबसे बड़ी खासियत यह रही कि वे बड़ी आसानी से किरदार को अपने अंदर उतार लेते थे। वह फिल्मी जीवन में सिर्फ अभिनय करने ही नहीं आए थे, उन्हें निर्माता निर्देशक बनकर अपनी अतिरिक्त ऊर्जा को भी दर्शाना था। और दोस्तों बात करें देवेन वर्मा साहब के हिट फिल्मों की तो अनुपमा, गुड्डी, खामोशी, बुढ़ा मिल गया, अन्नदाता, धुंध, कोरा कागज़, Chori Mera Kaam, कभी कभी चोर के घर चोर, गोलमाल, लोक परलोक, सौ दिन सास के जुदाई, कुदरत, लेडीज टेलर, सिलसिला, अंगूर, रंग बिरंगी, झूठी चमत्कार, क्या कहना, खट्टा मीठा और ऐसे बहुत सारे फिल्में हैं दोस्तों जिनमें देवेन वर्मा साहब ने एक से एक अदाकारी दिखाई जिन्हें हम चाह कर भी नहीं भूल पाएंगे। और देवेन वर्मा साहब बड़े पर्दे पर आखिरी बार कोलकाता मेल फिल्म में नज़र आए थे और मशहूर कॉमेडी फिल्म अंदाज अपना अपना में उन्होंने आज के सुपरस्टार आमिर खान के पिता की भूमिका निभाई थी। और बात करें अवार्ड की तो 1975 में चोरी मेरा काम Filmfare पुरस्कार सर्वश्रेष्ठ हास्य अभिनेता के लिए मिला और उन्नीस सौ बयासी में अंगूर Filmfare पुरस्कार सर्वश्रेष्ठ हास्य अभिनेता के लिए। और दोस्तों उन्नीस सौ उन्यासी में चोर के घर चोरी Filmfare पुरस्कार सर्वश्रेष्ठ हास्य अभिनेता का मिला और 1980 में जुदाई Filmfare पुरस्कार सर्वश्रेष्ठ हास्य अभिनेता के लिए नामांकित किया गया। और दोस्तों बात करें निधन की तो देवेन वर्मा साहब का निधन 77 वर्ष की आयु में दिल का दौरा पड़ने से 2 दिसंबर 2014 को इस दुनिया से अलविदा कह गए। भले ही आज सुप्रसिद्ध अभिनेता देवेन वर्मा साहब हमारे बीच नहीं हैं, लेकिन उन्होंने बॉलीवुड को ऐसे ऐसे फिल्में दिए हैं जिन्हें हम चाह कर भी नहीं भूल पाएंगे। और आज है देवेन वर्मा साहब का जन्मदिन, तो हम लोगों की तरफ से देवेन वर्मा साहब को भावपूर्ण श्रद्धांजलि। और वे जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हम लोगों की यही दुआ है। तो और इसी तरह के जानकारी के लिए दोस्तों अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ दोस्तों हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Thank you दोस्तों हमारे वीडियो वॉचिंग करने के लिए।